नमस्कार। स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन के नारे के साथ केंद्र सरकार ने 1 मई 2016 को माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में Pradhanmantri Ujjawala Yojana की शुरुआत की। ये योजना एक धुआँ रहित भारत की परिकल्पना करती है। अपने पाँच करोड़ एलपीजी गैस कनेक्शन का लक्ष्य पूरा करने के बाद अब ये योजना अपने दूसरे चरण में प्रवेश कर चुका है। क्या है इस योजना का दूसरा चरण और लोग इससे कैसे लाभ ले सकते हैं, आज इसी विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित है एक बेहद खास मेहमान। जी हाँ, आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं district supply officer Umesh Chandra Mishra. Sir नमस्कार और स्वागत आपका हमारे कार्यक्रम में।
जी नमस्कार।
जैसा कि आज हम बात कर रहे हैं Pradhanmantri Ujjawala Yojana के बारे में, तो आपसे जानना चाहेंगे कि ये योजना की शुरुआत बलिया से हुई और काफ़ी बड़े पैमाने पर लोग इससे लाभान्वित हुए, तो क्या वजह है कि इसकी दूसरी चरण शुरू की जा रही है?
पहले चरण की सफलता ने सिद्ध कर दिया था कि भारत में जो ग्रामीण महिलाएँ हैं और जो शहरी महिलाएँ हैं, जो बीपीएल परिवारों से संबंधित हैं, उनके जीवन में यह योजना नवीनता, उच्चता और गरिमा लाने में पूरी तरह से सफल रहा। इसकी सफलता को देखते हुए केंद्र सरकार ने निर्णय लिया कि जो अभी भी ऐसे लोग हैं जो पात्र हैं और बचे हुए हैं या नए परिवारों का सृजन हुआ है और वो बीपीएल के अंतर्गत हैं, उनको पुनः निःशुल्क कनेक्शन प्रदान किया जाए। इसी को देखते हुए उज्ज्वला टू माननीय प्रधानमंत्री जी ने घोषित किया और सबसे बड़ा इसमें अच्छा विषय ये रहा कि यह उत्तर प्रदेश के महोबा ज़िले से ही इसकी शुरुआत की गई और 10 अगस्त 2021 को इसकी शुरू विधिवत शुरुआत की गई, जिसके अंतर्गत हमारे प्रदेश को जो पूरे देश के लिए एक करोड़ कनेक्शन का लक्ष्य रखा गया और हमारे ज़िले के लिए लगभग तैंतीस हज़ार कनेक्शन का इसमें जो है प्राविधान किया गया है और इसी के अंतर्गत हम लोग इसको आगे बढ़ा रहे हैं। 20 लाख कनेक्शन पूरे उत्तर प्रदेश में उज्ज्वला टू के लिए जो है माननीय भारत सरकार के द्वारा दिया गया है लक्ष्य और हम लोग अब ऐसे लाभार्थियों का इसमें चयन कर रहे हैं जो बीपीएल परिवार से संबंधित हैं, इसकी पात्रता की श्रेणी में आते हैं, परंतु अभी तक उन्हें कनेक्शन का लाभ नहीं मिला हुआ है।
तो लाभार्थी इस योजना का लाभ कैसे ले सकते हैं, उन्हें क्या करना होगा?
देखिए, सबसे पहले इस योजना को महिलाओं से जोड़ा गया है, महिलाओं के नाम पर कनेक्शन दिया जा रहा है, जो नारी सशक्तिकरण का एक मुख्य बिंदु है। और सबसे ज़्यादा परंपरागत ईंधन के यूज करने का जो नुकसान था उसका, उससे महिलाएँ ही ग्रसित होती थी, क्योंकि किचन महिलाएँ ही संभालती हैं। तो इसलिए इसके लाभ के लिए व्यवस्था ये किया गया है कि जिस जो भी परिवार इस श्रेणी के अंतर्गत पात्रता की श्रेणी में आता है, जैसे कि वो बीपीएल परिवार है, कनेक्शन रहित है, उसके परिवार में कोई गैस कनेक्शन नहीं है, वह इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करेगा या अपने नज़दीक के सेंटर जो हमारे गैस के एजेंसियां होती हैं वहाँ पर भी जा कर के वो फॉर्म फिलअप करेगा, जिसको हम केवाईसी कहते हैं। उसमें अपना वो पूरा परिवार का डिटेल्स देगा, आधार कार्ड उसे लेके जाना होगा, महिला का फ़ोटो लेके जाना होगा और अपना बीपीएल कार्ड लेकर के जाना होगा। उसके आधार पर जो हमारे पास लक्ष्य है, उस लक्ष्य के अंतर्गत पात्रता के दृष्टिगत उनको निःशुल्क गैस कनेक्शन जारी किया जाता है। इसमें न केवल उन्हें पासबुक दिया जाता है कनेक्शन, बल्कि सिलेंडर भरा हुआ सिलेंडर फ्री दिया जाता है। इसके अलावा रेगुलेटर और पाइप भी दिया जाता है और चूल्हा भी दिया जाता है। तो इस तरह से इस योजना की सफलता नारी गरिमा से जुड़ी हुई है और इसी के महत्व को देखते हुए माननीय प्रधानमंत्री जी ने उज्ज्वला दो की शुरुआत की है।
तो देश की आधी आबादी यानी कि एक महिला को भी सशक्त करने का सरकार का प्रयास है कि हमारे देश की आधी आधी आबादी सशक्त हो। तो महिला सशक्तिकरण में इस योजना का कितना योगदान रहा?
देखिए, अगर हम भारतीय संविधान की बात करें तो मूल अधिकार में स्वस्थ जीवन है और स्वस्थ जीवन के लिए धुआँ रहित होना आवश्यक है। हम गांव में देखते रहे हैं कि जब परंपरागत रूप से लोग ईंधन का इस्तेमाल करते थे तो महिलाओं को बड़ा कष्ट होता था, धुएं से उनका, उनकी आंखें और उनका श्वसन तंत्र सब कुछ प्रभावित हो जाता था और समय से पहले ही वो बीमारी की तरफ बढ़ जाती थी और परिवार बीमारी पर खर्च करके वह अपने विकास से अवरुद्ध हो जाता था। जो पैसे उसके आगे बढ़ने में लगना चाहिए वो उसके पर्सनल खर्च में होता था। तो इस योजना से जहाँ पर एक ऊंच नीच का भेदभाव खत्म हुआ कि हम इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उसे फ्री में दे दिया गया ताकि उन्हें भी एहसास हो कि हम भी गरिमा के साथ जीवन व्यतीत कर सकते हैं। नारी का स्वास्थ्य लाभ भी इससे जुड़ा हुआ है और वह स्वस्थ तरीके से और गौरवपूर्ण तरीके से अपने जीवन को निर्वाह करेगी। तो निश्चित रूप से इस योजना ने सीधे जो है महिला गौरव और महिलाओं के उत्थान के लिए जो सरकार का प्रयास है और जैसा कि हमारे संविधान की मंशा है, उन दोनों को पूरा करता नजर आता है।
तो आपको क्या लगता है कि इस योजना को और विस्तार रूप देने के लिए जिन लोगों तक या फिर जिन लाभार्थियों तक ये योजना नहीं पहुंची है तो उन्हें कैसे लाभान्वित किया जाएगा?
देखिए, इसके लिए हम लोग समय समय पर कैंप का आयोजन करते हैं। इसका प्रचार प्रसार बहुत आवश्यक है और इसके लिए जगह जगह पर हम लोग ग्राम पंचायतों में, नगरीय क्षेत्रों में समय समय पर कैंप का आयोजन जो ऑयल कंपनियां हैं उनके और हमारा सप्लाई डिपार्टमेंट मिलकर के करता है। और जिन लोगों ने पहले से गैस कनेक्शन ले लिए हैं उनको भी ये बताया जाता है कि इसके यूज के फ़ायदे क्या हैं, साथ में उन्हें यूज कैसे करना है, किसी भी कैजुअल्टी से, गैस से किसी तरह की कैजुअल्टी न हो, इसके लिए समय समय पर उन्हें कैसे चूल्हों की सफाई करना है और अगर कैजुअल्टी हो भी जाती है, कहीं ऐसा हो जाता है तो कैसे वो गैस से बचाव करेंगे अपना, किस तरह से मिनिमम नुकसान पर उसको वो कवर करेंगे। इन सारी चीज़ों की हम लोग ट्रेनिंग बीच बीच में कराते रहते हैं।
और सभी पेट्रोल पंपों पर, सभी सार्वजनिक स्थानों पर उज्ज्वला के संदर्भ में जो सूचनाएँ हैं वो वॉल पेंट कराए गए हैं या फ्लेक्सी के रूप में चस्पा किए गए हैं। तो पर्याप्त मात्रा में और जो सोशल मीडिया है, आप DOORDARSHAN है और सभी संबंधित माध्यमों से हम जनता तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं ताकि जो उज्ज्वला टू शुरू हुआ है उसका भी अधिक से अधिक लोग लाभ ले सकें, जो पात्र लोग हैं और वो भी मुख्य धारा में शामिल हो सकें।
तो आज हम देख रहे हैं कि Pradhanmantri Ujjwala Yojana का लाभ कैसे लिया जा सकता है। तो हमारे जो भी दर्शक हमें इस वक्त देख रहे हैं, ये लाभ पाने के लिए किस तरह से वो रजिस्टर करें, जो जिन्हें ज़्यादातर पता नहीं होता है चीज़ों के बारे में।
देखिए इस जी जी, इसके लिए उनके पास दो तरीका है।
जी।
एक तो वो स्वयं में ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है भर सकते हैं साइट पर जा कर के, और दूसरा वो नज़दीक में जिस भी सेंटर से अपना गैस कनेक्शन कराना चाह रहे हैं, रिटेल गैस आउटलेट जो हमारा होता है, वहाँ पर जा कर के वो अपने आवेदन के लिए आवेदन फॉर्म मांगेंगे और साथ में केवाईसी भर करके उसे जमा करेंगे। उसको ऑनलाइन करने का काम संबंधित सेंटर करेगा और उसके उपरांत जो हमारे पास लक्ष्य दिया गया है उस लक्ष्य के अंतर्गत प्राथमिकता के आधार पर जिन लोगों का हमारे पास सभी डॉक्यूमेंट्स पूरे होके आएंगे उन्हें हम अविलंब गैस कनेक्शन जारी करेंगे।
तो अब आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये गैस कनेक्शन आपने कहा कि महिलाओं के लिए प्रिफेयर पहले करता है, तो इसमें आयु वर्ग की क्या सीमा है?
18 वर्ष की कोई भी वयस्क महिला है उसके नाम पर गैस कनेक्शन जारी किया जा सकता है।
जी।
इसके लिए केवल पात्रता यही है कि उसके परिवार में पहले से कोई कनेक्शन ना हो। जैसा कि हम बताते हैं कि इसमें केवाईसी भरना होता है, आधार लगे होते हैं। अगर पहले से कोई कनेक्शन परिवार में है तो वो स्वीकृत नहीं होगा और अगर नहीं है तो वो स्वीकृत की श्रेणी में आएगा। साथ में परिवार बीपीएल श्रेणी का होना चाहिए। तो ये दो मोस्ट एसेंशियल एलिजिबिलिटी है। इसके अलावा हम लोगों ने उज्ज्वला फर्स्ट में कुछ मोस्ट प्रियॉरिटी जो समूह थे उनमें जैसे कि आदिवासी परिवारों में विशेष ड्राइव चलाए थे, अभियान चलाया था हम लोगों ने और उनको पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया था। बट यदि उनमें से कोई भी व्यक्ति अभी भी इससे वंचित है तो उसे हम लोग पहली प्राथमिकता पर लेंगे। तो हमारा जो अंत्योदय का लक्ष्य है कि जो सबसे पिछड़ा है, जो अपने आधार पर, अपने शक्तियों के आधार पर आधुनिकता या मुख्य मार्ग में, विकास के मुख्य धारा में नहीं आ सकता है, उसे प्रथम लाभ देने का जो हमारे संविधान का और हमारी सरकार का दोनों का जो लक्ष्य है उसके अनुसार हम लोग इस पे काम कर रहे हैं और उसे पूरा करने का भरसक प्रयास हम लोग कर रहे
Pradhanmantri Ujjwala Yojana दूसरे चरण की बात आज हम कर रहे हैं आज के इस प्रोग्राम में। तो सर अब हम आते हैं जो हमारे देश के जनजाति समुदाय हैं, वो बड़ा रिजर्व रहते हैं, वो अपने जीवन में कभी किसी को आने नहीं देना चाहते, तो उन लोगों तक ये योजना पहुंचाना कितना कठिन है या फिर आ, किस तरह से कर, करेंगे आप लोग?
हैं। देखिए, मैंने, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब भी कोई परिवर्तन होता है तो कोई भी समाज या समुदाय उस परिवर्तन को आसानी से स्वीकार नहीं करता है।
नहीं करता।
ऐसी परिस्थिति में आवश्यक होता है कि किसी भी योजना के क्रियान्वयन के लिए सबसे पहले उस संबंधित समुदाय को हम मानसिक रूप से तैयार करें और इसके लिए जो संवाद का कार्यक्रम है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसके लिए जिला प्रशासन की टीमें और ऑयल कंपनी की टीमें गांव-गांव जाती हैं और जगह-जगह पर जो हम लोग अपना कैंपेन करते हैं उसमें इस बात पर विशेष रूप से बल देते हैं कि लोगों को न केवल कनेक्शन बांटे जाएं, अपितु उनको उस कनेक्शन से होने वाले फ़ायदे के बारे में भी बताया जाए।
जी।
इसी के अंतर्गत हम लोग स्पेशल ड्राइव चलाते हैं। ऐसे गांव में जो मुसहर टोली है या मुसहरों का भी गांव है, उन महिलाओं को विशेष रूप से हम इसके संदर्भ में बताते हैं कि इनके फ़ायदे क्या हैं। और वर्तमान समय में सोशल मीडिया, टेलीविज़न, मोबाइल आदि के माध्यम से लोग अब समझ चुके हैं कि क्या उनके फ़ायदे में है, क्या नहीं है। और इसका इसका प्रभाव हम लोग जनजातीय समुदाय में भी देखते हैं, खास करके जो मैदानी इलाकों में रहने वाले जनजातीय समूह हैं, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। और हमारा फोकस ये रहता है कि वो अपने न्यून अर्थव्यवस्था में भी इस योजना का लाभ उठाएं और इसे लगातार कंटिन्यू करते रहें। अर्थात वो गैस कनेक्शन ना केवल अपने घर में गैस ले लें, अपितु उसे भरवाने के लिए भी काम करें, क्योंकि जब वो उसका लाभ जानेंगे, क्योंकि जैसे मान लीजिए कोई गैस है और गैस की कीमत लोग कहते हैं कि ज़्यादा है, तो उसका भी एक एस्पेक्ट यह है कि अगर बीमार हो जाते हैं तो बीमारी में कितने पैसे खर्च हो जाएंगे और बीमार होने के बाद वो व्यक्ति स्वस्थ होकर पुनः घर आएगा कि नहीं, ये भी कंफर्म नहीं होता है।
ज़्यादा हो गई।
ऐसी स्थिति में जब स्वास्थ्य वाले मुद्दे को हम देखते हैं तो हमें गैस की कीमतें कम लगती हैं। श्वास की बीमारी और आँखों की बीमारी जो हमारे परंपरागत ईंधन से पैदा होता है, उसके दृष्टिगत हमारा ये गैस कनेक्शन किसी रामबाण से कम नहीं है और यह उनके जीवन में न केवल बदलाव लाता है बल्कि उन्हें स्वस्थ रखने में भी सक्षम होता है।
अभी भी हमारे देश की बहुत सी आबादी वनों पर निर्भर करती है, तो वन रक्षा करना हम सभी का दायित्व है। तो आपको क्या लगता है कि इस योजना से वनों के रक्षा करने के लिए भी असर पड़ा है?
निश्चित रूप से जो वर्तमान समय में सबसे बड़ा मानव जाति के लिए चुनौती है वो प्रदूषण है और इस प्रदूषण के दृष्टिगत उसमें सबसे ज़्यादा अभी जो हम लोग देख रहे हैं, दिवाली के बाद कई शहरों में जो वायु स्तर है ख़राब हो गया है, उसमें धुआं का विशेष करके ईंधन से जो लकड़ी से होने वाली धुआं है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो कहीं ना कहीं गैस कनेक्शन से हम वायु प्रदूषण को भी रोकने में सफल होते हैं और इसके लिए हम लोगों ने ये जो जन जागरूकता और आपका जो माध्यम है ये बहुत महत्वपूर्ण है। इससे लोगों में जागरूकता होगी और हम वायु प्रदूषण को कुछ हद तक कंट्रोल करने में सक्षम हो सकेंगे और यह उद्देश्य उज्ज्वला टू में एक महत्वपूर्ण उद्देश्य यह भी है।
Pradhanmantri Ujjwala Yojana 2 की बात कर रहे हैं, तो अब तक कितने लाभार्थियों को इससे लाभ मिल चुका है, इसके बारे में बताइए सर कुछ।
देखिए, पूरे देश में एक करोड़ कनेक्शन जारी होने की घोषणा हुई थी, जिसमें राज्य सरकार उत्तर प्रदेश को 20 लाख बांटने की योजना बनाई गई थी और वाराणसी ज़िले में तैंतीस हज़ार कनेक्शन देने की योजना थी। अभी हम लोगों ने इसमें एक भव्य कार्यक्रम करके इसकी शुरुआत किया था और वर्तमान में तैंतीस हज़ार में से लगभग हम लोग ग्यारह बारह हज़ार कनेक्शन जारी कर चुके हैं और बाकी आवेदन हमारे पास आ रहे हैं। अभी भी मेरा अनुरोध है कि जिन परिवारों को नहीं मिला है और वो पात्रता की श्रेणी में आते हैं, अर्थात वो बीपीएल श्रेणी में हैं और उनके घर में पहले से किसी भी प्रकार का कोई कनेक्शन नहीं है, तो वो निश्चित रूप से जल्द आवेदन करें और उसका लाभ उन्हें तत्काल दिलाया जाएगा।
यहाँ पर सर जानना चाहेंगे कि जिन परिवारों को एलपीजी कनेक्शन मिल चुका है, तो बहुत से परिवार ऐसे हैं कि उन्हें उपयोग करना या फिर कई तरह की बातें होती हैं तो वो समझ में नहीं आता, तो इसके लिए आप लोग क्या काम करते हैं?
उसके लिए जो संबंधित गैस एजेंसी है वह गैस से होने वाले किसी भी आकस्मिक दुर्घटना और कैसे उसे बचाव किया जा सकता है, इसको लेकर के भी हम लोग विभिन्न तहसील दिवसों से लेकर के विभिन्न जो भी सामाजिक आयोजन होते हैं उसमें हमारे कैंप आयोजित किए जाते हैं और उसमें उसका प्रदर्शन किया जाता है, उन्हें बताया जाता है। फिर भी यदि किसी को इसमें कोई समस्या है तो विभाग का टोल फ्री नंबर है, उस पर वह अपना डिमांड कर सकता है कि मुझे इस संदर्भ में कोई इशू है, आप हमें इसके संदर्भ में समझाएं, तो उसके लिए भी हमारे संबंधित एजेंसी के जो वर्कर्स हैं वो और ऑयल कंपनी के, वो उनको जा कर के इसके बारे में पूरा नॉलेज देते हैं।
यानी कि बहुत आसान है इस योजना का लाभ लेना। सर, अब चलते चलते आप हमारे दर्शकों को अपनी तरफ से क्या कहना चाहेंगे?
हम अपने समस्त जो उज्ज्वला टू के लाभार्थी हैं उन सभी को मैं ये कहना चाहूँगा कि नॉलेज is power. आप लोग अपने अधिकारों को जानिए, सरकार द्वारा जो आपको दायित्व अधिकार दिए गए हैं उसका उपयोग करें। यदि कहीं कोई परेशानी है तो विभागों में जो हमारे टोल फ्री नंबर हैं 1076 मुख्यमंत्री हेल्पलाइन है, या विभाग के कार्यालय दिवसों में आकर के अपनी समस्या कहें। हम आपके समस्या के निस्तारण के लिए कृत संकल्पित हैं, प्रतिबद्ध हैं और निश्चित रूप से समय रहते हुए आपके समस्या का समाधान करेंगे। और इस महत्वपूर्ण योजना की महत्ता को समझते हुए इसे अपनाएं और न केवल गैस कनेक्शन कराएं अपितु गैस को भरा कर वो गैस का यूज भी करें दिन प्रतिदिन में, जिससे कि स्वस्थ लाभ और धुआं रहित जीवन आपका हो। यही मैं संदेश देना चाहता
तो दर्शकों, आज हमने देखा कि Pradhanmantri Ujjawala Yojana 2 किस तरह से देश में आ रहा है और अब इसका लाभ कैसे ले सकते हैं। तो निश्चित रूप से आप इसका लाभ लीजिए और हमें उम्मीद है कि आज का ये कार्यक्रम आपको ज़रूर पसंद आया होगा। सर, आपने इतना कीमती समय हमें दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हूँ। जी धन्यवाद।
नमस्कार।